सनी देओल पवन सिंह के फेवरेट एक्टर हैं और अब सोचिए अगर आपका फेवरेट एक्टर आपके सामने हो तो आप क्या करेंगे? आप उससे मिलने से घबराएंगे? जी नहीं, आप चाहेंगे कि आप जल्दी से जाए, उसके साथ मिले, उसके साथ ऑटोग्राफ ले या फिर सेल्फी ले। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि जब सनी देओल के साथ पहली बार पवन सिंह मिलने गए तो वो काफ़ी घबरा गए और वो थोड़ी देर तक तो उनसे मिले नहीं, बस उन्हें एक टक देखते रहे। ये सब कुछ हुआ सिंगापुर में, जहां भोजपुरी का एक अवार्ड शो हो रहा था। सनी देओल बैठे हुए थे और अवार्ड शो देख रहे थे। पवन सिंह उनसे मिलने से पहले कम से कम 5 से 10 मिनट तक उन्हें देखते रहे। देखने के बाद वो फिर उनसे मिलने गए और उनसे हाय हेलो किया और ये फॉर्मल सी मुलाकात एक बड़ी मुलाकात में बदल गई। जी हाँ, आपको बता दें यहाँ पर सनी देओल को पवन सिंह ने ये कहा कि उनकी कई फिल्में उन्होंने देखी है, साथ ही साथ उन्होंने जितनी फिल्में हिंदी में की है उनके सारे टाइटल वाली फिल्में उन्होंने भोजपुरी में की है, जैसे माँ तुझे सलाम, गदर जैसी कई फिल्में। साथ ही साथ यहाँ पर पवन सिंह ये भी बोलते नजर आए सनी देओल को कि आपका मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और मैं आपका फ़ैन तब से हूँ जब से मैंने फिल्में देखनी शुरू की है, मैंने सबसे ज़्यादा आपकी फिल्में देखी है। ये सब कुछ सुनकर सनी देओल चौंक जाते हैं। साथ ही आपको ये भी बताएं कि पवन सिंह ने जब उनसे कहा कि वो उनके सबसे बड़े वाले फ़ैन हैं, तब सनी देओल हंसने लगे। यहाँ पर पवन सिंह ने ये भी बताया कि उन्होंने लॉलीपॉप लागेलू गाना गाया है जो कि वर्ल्ड फेमस है। तब सनी देओल ने ये कहा कि हाँ, वो गाना हमारे पंजाब में भी बहुत बजता है और तो और पार्टीज़ की तो शान है। यानी कि सनी देओल और पवन सिंह की ये मुलाकात बड़ी ही दमदार रही। आप क्या कहेंगे इस बारे में हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।